आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question says आपको यहाँ पर एक टेबल गिवन है जिसमें आपको mass number and number of neutrons जो है four elements P Q R S के गिवन है, राइट। आपको बताना है कि किन पीरियड से आपके elements belong करते हैं, क्लियर। सो अगर मुझे देखो इन elements का पीरियड जानना है तो सबसे पहले मुझे रिकॉग्नाइज करना होगा कि आपके P Q R S elements basically आपके है कौन से, राइट। सो उसके लिए मुझे इनका एटॉमिक नंबर देखना होगा, फाइन। सो देखो एटॉमिक नंबर अगर आपको जानना है तो आपको पता है कि एटॉमिक नंबर मेजर होता है to the number of protons. So मुझे यहाँ पे इनके प्रोटॉन्स निकालने होंगे, सो जितने प्रोटॉन्स होंगे वही इनका एटॉमिक नंबर होगा, क्लियर। वो आप कैसे निकाल सकते हो, आपको बताइए किसी भी एलिमेंट का जो mass number होता है वो आपका इक्वल होता है to the number of neutrons plus protons के, फाइन। सो हम वन बाय वन सब में आपके क्या प्रोटॉन्स निकाल सकते हैं using this formula, fine. So मैं क्या करती हूँ यहाँ पर प्रोटॉन्स अगर मैं निकालती हूँ, सो देखो अगर मैं बात करती हूँ आपका P element की, राइट, सो उसमें अगर मैं बात करती हूँ आपके नंबर ऑफ प्रोटॉन्स की, सो वो आपके कितने हो जाएंगे, देखो सब्ट्रैक्ट करना है उसका mass number और उसके neutrons को, सो ट्वेल्व माइनस सिक्स कर दो सिक्स, राइट। Q के केस में क्या हो जाएगा, ट्वेंटी माइनस टेन कर दो, प्रोटॉन्स कितने हो जाएंगे, अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ आपका Q का केस अगर मैं बात करती हूँ, राइट, सो प्रोटॉन्स कितने हो जाएंगे, twenty minus ten, ten, clear. R के केस में हो जाएंगे प्रोटॉन्स आपके twenty three minus twelve that is आपका इलेवन, फाइन। और S के केस में कितने हो जाएंगे प्रोटॉन्स आपके thirty five minus eighteen that is seventeen, right, clear. So ये प्रोटॉन्स आ गए मेरे पास six ten eleven seventeen. So ये elements बेसिकली आपके कौन से हो गए हैं, सिक्स एटॉमिक, सिक्स प्रोटॉन्स वाला, मतलब सिक्स एटॉमिक नंबर है उसका, right. So ten atomic number, eleven और सेवनटीन, राइट। सो अब देखो अगर मैं इनके यहाँ पर नेम की बात करती हूँ, एलिमेंट के नेम की, सो सिक्स एटॉमिक नंबर वाला होता है कार्बन, टेन वाला होता है नियॉन, इलेवन वाला होता है सोडियम एंड your seventeen वाला is your chlorine. सो अगर इनके पीरियड की अब अगर मैं बात करती हूँ referring to the modern periodic table, so you will see that carbon belong करता है आपका सेकेंड पीरियड से, नियॉन भी सेकेंड का होता है, सोडियम और क्लोरीन जो होते हैं ये थर्ड पीरियड के होते हैं, राइट। सो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।